गुरु गोरखनात नमस्कार दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं एक अती प्राचीन में सिध्ध रक्षा मंत्र बताने जा रहा हूँ कोई भी साधना करने से पहले इस मंत्र का जब कर लेने से साधना काल में कोई भी विगनवाधा उत्पन्न नहीं होती है एवं शभी नकारात्मक शक्तियों से रक्षा होती है यह एक श्वैंग सिध मंत्र है इस मंत्र का प्रियोग आप सभी परकार की साधनाओं में कर सकते हैं सात्विक, राजशिक, तामशिक, आदिशभी साधनाओं में इस मंत्र के परभाव से रक्षा होती है शाधना शुरू करने से पहले इस मंत्र को सिर्फ ग्यारा बार पढ़ कर अपने शरीर पर फूंक मार लेना है इस मंत्र से आप रक्षा गेरा भी बना शकते हैं रक्षा घेरा बनाने के लिए किसी भी नई चाकू या छूरी पर मंत्र को ग्यारा बार पढ़ कर फूंक कर अपने चारों तरफ दाहिने तरफ से गोल घेरा बना लेना है और उस गोल घेरे में बैठ कर साधना करनी है इस रक्षा मंत्र को पहले किसी भी सुभ मुहुर्त में या किसी विशेश्त तिथी जैसे होली दिवाली नौरात्री रिशी पंचमी या सूर्ज गरहन या चंद गरहन काल में अशनान कर पूरब मुख हो कर सफेद आसन पर बैठ कर शामने गाय के घी से दीपक प्रजलित कर रुद्राक्ष की माला से एक माला यानि 108 बार मंत्र जप करना है फिर आप इस मंत्र का परियोग चाल नाकाल में नाकारातमक शक्तियों से रक्षा के लिए कर सकते हैं किरिप्या चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और सेयर करें आदेश